श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको बहुत अच्छे से पता है कि आज है 18 जून और निर्जला एकादशी और बड़े मंगलवार का बहुत ही विशेष सा दिन। और अगर आज रात में आपने एक निर्जला स्वधा दीपक अपने घर पे जला दिया ना, तो पूरी फैमिली आपकी खुश रहेगी, कभी भी उन्हें पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको बता दूं, यह उपाय आपको रात में करना है, दोपहर में नहीं, शाम को नहीं, रात में ही इस उपाय को करना होगा, जिससे आपकी फैमिली, आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहे। और कहीं बाहर नहीं जाना, आपको उपाय अपने घर पर करना, ठीक है ना। समझने की कोशिश करिएगा। आपको एक स्वधा दीपक लगाना होगा। वो स्वधा दीपक कैसे होगा? एक मिट्टी का दिया लो, ठीक है ना। उस मिट्टी के दीपक में आपको डालना होगा, पहले तो घी डाल दो, है ना, घी डाल दिया। और इसी इस दीपक में आपको कौन लगाना होगा? लंबी बत्ती का दिया। कौन सा? लंबी बत्ती का दिया, घी का लंबी बत्ती का दिया। तरीका समझेंगे कि दीपक के नीचे क्या रखेंगे, दीपक के अंदर क्या डालेंगे, जिससे यह दीपक स्वधा दीपक कहलाए। क्या करना है आपको, उस दीपक को लेकर के जितने भी कमरे होंगे, जितने भी रूम्स होंगे, उन सभी कमरों में लेकर के एक बार उस दीपक को घूम लेना, है ना। जलता हुआ नहीं, बिना जलाए ही उस दीपक को लेकर के एक बार घूम लेना। और घूमने के बाद में आपके ही घर में, चाहे गमले में या फिर जहां पे भी, कौन सा पेड़ हो, बेल का पेड़ हो, कौन सा बेल का पेड़ हो, और उसी बेल पेड़ के नीचे पहले आपको थोड़ा सा गंगा जल से नीचे जमीन को सींच देना है, गंगा जल से। और उसके बाद में अगर आपके पास में आटा हो घर में, थोड़ा सा आटे से लेपन करेंगे और आटे के लेपन वाले स्थान पे जो मैंने आपको दीपक दिखाया, उस दीपक को आपको रखना होगा। और रखने के बाद में 3 बार आपको बोलना है स्वधा स्वधा स्वधा। फिर से बोल रहा हूं, क्या बोलोगे? 3 बार बोलना है स्वधा स्वधा स्वधा। और बोल करके आपको इस बत्ती का जो मुख होगा इसको प्रज्वलित कर देना, इसको जला देना, ठीक है ना। जलाने के बाद में आपकी फैमिली में, आपके परिवार में जो भी संकट चल रहे हो, जो भी प्रॉब्लम चल रही हो, जो भी समस्याएं चल रही हो, उन समस्याओं का ध्यान करते हुए इसी के अंदर आपको 2 काली मिर्च के दाने डालने हैं। क्या डालोगे? 2 काली मिर्च के दाने डाल देना और चुपचाप वहां से हट जाना। जब आप थोड़ी देर के बाद लौट करके आओगे तो ये दीपक आपको बुझा हुआ नजर आएगा। फिर आप इस दीपक, दीपक को उठा लेना और अगले दिन जाकर के किसी भी वट पेड़ या फिर पीपल पेड़ के नीचे अगर उसे आप छोड़ करके चले आते हो तो जो भी प्रॉब्लम, जो भी समस्याएं आपके घर में चल रही हैं, बहुत संकट है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है घर में, वो सारी की सारी समस्याएं आपके घर से कहाँ बाहर चली जाएंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। बस ध्यान ये रखना है कि जब आप उस दीपक को जला रहे हो तो बत्ती का मुख साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा की तरफ नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ आपको 3 बार बोलना होगा स्वधा स्वधा स्वधा। इस उपाय का नाम है स्वधा दीपक उपाय। तो आप सभी लोगों को ये उपाय जरूर करना। सिर्फ 2 से 3 मिनट का ये उपाय था, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक भेजिएगा ताकि सभी लोग आज अपने घर पे इस उपाय को कर पाएं। मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत अच्छा समझाने की, तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछे। और मेरे जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।